परिचाए सर, हम एक फल के अंदर बीज क्यों पाते हैं? शाम, पातपों में लेंगिक प्रजनन के बाद ही बीज विक्सित होते हैं. लेंगिक प्रजनन क्या होता है सर? दो युकमकों के मिलने से एक नया जीव उत्पन होता है. सर, पातप का कौन सा भाग लेंगिक प्रजनन में हिस्सा लेता है? बेटा, पुश्प पातपों के लेंगिक अंग होते हैं. इसलिए ये लेंगिक प्रजनन में हिस्सा लेते हैं. ये सुन्दर पुश्प फल और बीच के रूप में कैसे प्रजनन करते हैं? ठीक है, आओ, हम पुश्पी ये पाधपों में लेंगिक प्रजनन के बारे में विस्तार से जानते हैं। इस पार्ट के अंद में आप निम्निकरने में सक्षम हो जाएंगे। एक पुश्प के हिस्सों की पहचान करना। पुंकेसर की सनजना और लगु बीजानों धानी की प्रक्रिया को समझना। जायांग की सनजना और गुरु बीजानों धानी यानी बीजांड की प्रक्रिया को समझना। परागन को समझना और परागन के विभिनिकार्गों की पहचान करना। निशेचन के प्रकारों को समझना, भुरून पोश, भुरून, बीज और फल के विकास को समझना. पुष्प के हिस्से पुष्प अंगों की तीन प्रमुक्ष्रेणियां हैं. प्रजनन अंग मादा, प्रजनन अंग नर और घैर प्रजनन अंग. प्रजनन अंग मादा, अंडप या स्त्रीकेसर, वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय, बीजांट. प्रजनन अंग नर, पुँख केसर, पराकोश, डंठल तंदू यानि फिलामेंट, पराक. गैर प्रजनन अंग, पंखुडी यानी दलपुंज, रस यानी वाहिदल, टेपल्ज निशेचन पूर्व घटनाए पुषपी पातपों में लेंगेक प्रजनन में निशेचन से पूर्व निम्न घटनाएं होती हैं लगूबी जानू धानी और पराकन का विकास गुरूबी जानू धानी एवं मादा युक्मकोद भिद का विकास पुंकेसर और पराकोश की सनजना पुंकेसर में लंबा एवं पतला डंठल तंतू यानी फिलामेंट तथा दुईपालिक सनजना पराकोश होती है पराकोश की सनजना दुईपालिक पराकोश दो कोश्ट होते हैं पराकोश में चार विवर या लगू बीजानू धानी होते हैं जो पराग पुटी यानी पॉलन सेक्स के रूप में विक्सित होते हैं। लगु पीजानु धानी और पराग कन का विकास लगु पीजानु धानी पराग कोश में प्रतेक दुई गुणित मात्रे कोश का अर्द सूत्री विभाजन द्वारा चार आगुणित लगु पीजानु या लगु पीजानु चतुश्क का निर्मान करती है। हर आगुनित लगुबी जाणू एक विस्त्रित दीवार पर पनपते हैं और सूत्री विभाजन के द्वारा पराग कण बनाते हैं। पराग कण नर युग्म कोदभित का प्रतिनिधित्व करता है। इसमें दो सते ही भित्ती होती हैं बाहेचोल और अंताचोल। बाहेचोल में रंद्र होते हैं जिनें जनन छिद्र कहते हैं। पराग कण के परिपक्व होने पर उसमें दो कोशिकाएं काईक कोशिका और जनन कोशिका समाहित होती है। जायांग और बीजांड की संदचना जायांग जायांग इस्तरी जनन अंग का प्रतिन धित्व करता है। इसके तीन भाग होते हैं वर्तिकाग्र, वर्तिकाए, अंड़ाशय। इसके अंदर एक गर्भाशयी कोहा यानि कोश्टक होती है। जिसमें एक-एक अपरा यानि नाढा इस्तित होती है। अपरा से गुरू पी जानुधानी या बीजान्ड निकलता है। बीजान्ड एक अध्यावरणी गुरू पीजानुधानी है। इसमें बीजान्ड काय होता है, जो एक या दो अध्यावरण या संदक्षक आवरण से घिरा होता है। बीजान्ड के अंग। बीजान्ड व्रिंत, हैलम यानी फैनिकल, संदिरेखा यानी रेफ, बीजान्ड काय, भ्रून कोश, अध्यावरण यानी इन्टी जुमेंड्स, बीजान्ड द्वार यानी माइक्रोपाईल, और निभाग यानी कैल्चा. गुरू बीजान्ड जनन और माधा युग्म कोद्भित का विकास, गुरू बीजान्ड की प्रक्रिया विक्सित होते, बीजान्ड के बीजान्ड काय के अंदर घटित होती है. एक प्रासूतक कोशिका बीजांड काय में बीजांड द्वारी शीर्ष पर विभाजित होती है। जिन में से एक कारिशील होता है और अन्य तीन अप विक्सित यानि अप ब्रस्ट हो जाते हैं। ब्रूण कोश की तीन कोशिकाएं, दो सहाई कोशिकाएं और बीजांड द्वारी शीर्ष इस्थित एक अंड कोशिका अंड उपकरण का निर्मान करती है। तीन प्रती व्यासांथ एंटी पोडाल कोशिकाएं निभागी चोर पर होती हैं। केंद्रिय कोशिका में दो धुरुविये न्यूक्लियाई होती हैं। परागन पराकन के नर परागोश से इस्तरी केसर के वर्थी कागरितक इस्थानांतरन या संचारन को परागन कहा जाता है। परागन तीन प्रकार के होते हैं। स्वाज्युग्मन यानि ओटोगेमी एक ही उसी पुष्प में पराकोश से वर्थी कागरितक पराकडों का स्थानांतरन है। स्वापरागित पुष्पों में पराकोश एवं वर्तिकागर एक दूसरे के पास अवस्थित होते हैं और स्वापरागन या आटोगेमी को सुलब कराते हैं सजाद पुष्पी परागन एक ही पादप के एक पुष्प के पराकड़ों का, दूसरे पुष्प के वर्दी कागरों तक का इस्थानांतरन होता है, पर निशेचन इसमें भिन पादपों के पराकोश से भिन पादपों के वर्दी कागर तक पराकड़ों का इस्थानांतरन हो परागन के अभीकर्मक या कारक परागन अभीकर्मक ऐसा कारक होता है जो एक इही प्रजाती के पादप के पुश्प में पराग को नर से मादा के प्रजनन अंग तक इस्था नांधरित करता है परागण के अभी कर्मक में शामिल हैं वायू, जल, कीडे यानि कीट, तितली, मक्खी, मतमक्खी और भ्रिंग आदी चमकातार, पक्षी और अन्य पशू निम्निचित्र परागण में सहिता के लिए गुंजन पक्षी की लंबी पतली चूँच और पतली पुश्पिये नलिकाओं का सह विकास को दर्शाता है पराग, स्त्री के सर संकर्शन यानि पारस परिक्रिया सुयोग्य परागण द्वारा परागकण किसी जनन्चिद्र के मात्यम से एक पराग नलिका उत्पन करने हैं तू वर्ति कागर पर अंकुरित होते हैं परागकण के तत्व अंडाशय में इस्थित बीजान, बीजान्ड द्वारी शीर्ष तक पहुँचने के लिए पराग नलिका के मात्यम से गमन करते हैं इसके पश्चाद पराग नलिका तंतुरूप समुच्च के मात्यम से एक सहाई कुश्का में प्रवेश करती हैं दोरा निशेचन यानि दुई निशेचन एक सहाई कुश्का में प्रवेश करने के पश्चाद पराग नलिका त्वारा जीव द्रव में दो नर युगमग अवमुक्त किये जाते हैं एक नर युगमग अंड कोश्का की ओर गती करता है और केंद्रक के साथ संगलित होता है इस तरह युगमग संलयन पून होता है अन्य नर युगमक केंद्रिय कोशिका में इस्थित दोध्रविय न्यूकली यानि केंद्रिकी की ओर गती करते हैं और उनसे संगलित होकर त्रिगुनित बनाते हैं इस तरह इसे त्रिसनलयन कहते हैं निशेचन पश्च घटनाए निशेचन पश्च घटनाओं में शामिल है ब्रून पोश का विकास ब्रून का विकास बीजांड बीच के रूप में और अंडाशे फल के रूप में विक्सित होना ब्रून पोश कोशिका बार बार विभाजित होती है तथा एक त्रीगुनित ब्रून पोश उतक की रचना करती है इन उद्गों की कोशिकाएं संदक्षित खाद्य सामगरी से पूरित होती हैं और विकाशील भृून की पोशक्ता के लिए उप्योग की जाती हैं भृून विकाश गोलाकार, हध्याकार तथा परिपक्व भृून के निर्मान के लिए युगमनच प्राग भृून का समसूत्री विभाजन होता है भृून की सनचना एक भृून में समाहित होते हैं एक भृून ये अक्ष, दो बीच पत्र यानी डाइकोट में और एक एक बीच पत्र यानी मोनोकोट्स में बीच पत्र के स्तर के उपर भृून ये अक्ष की प्रोटीन यानी एपिकाटील बीज पत्रोप्त्रिक होती है जो प्रांकुर या स्तंब सिरे पर प्राया समाप्त होती है. बीज पत्राधार में बीज पत्रों के स्तर से नीचे बेलनाकार प्रोटीन जो की मूलांत सिरा या मूलच के शिर्शांत पर समाप्त होती है. बीज और फल का विकास निशेचित पीजांट बीच बनता है, अध्यावरण बीच का आवरण बन जाता है, जिसे बीच चोल कहते हैं, परिपक्व बीच दो प्रकार के हो सकते हैं, अलपूमिनियस और घैर अलपूमिनियस, फल एक परिपक्व अंडाशे होता है, जिसके अंदर बीच होते हैं, अंडाशे की दिवार, फल की दिवार यानि शिलके के रूप में पतल जाती है, जिसे फल भित्ती कहते हैं, मांसल फल के फल भित्ती में शामिल है, अंता फल भित्ती यानि बीच के चारों ओर, मद्दे फल भित्ती यानि मांसल भाग, वाहे फल भित्ती यानि तौचा. क्या आप जानते हैं? आईए हमने जो को सीखा उसे संक्षेप में दोहराएं। आप जानुधानी प्रक्रिया के बाद एक साथ कोश किये एवं आठ नुकलिक्रित ब्रून कोश का निर्मान होता है। परागन एक प्राक्रम है जिसमें परागन पराकोश से वारती कागरितक स्थानांतरित होते हैं। आवरित्ति बीजी दोहरा निशेचन प्रदशित करते हैं क्योंकि प्रतेक ब्रून कोश में दो सनलयन, युगमक सनलयन तथा त्री सनलयन होते हैं। युगमनच ब्रून तथा प्रात्मिक ब्रून पोश कोश का ब्रून पोश उतक गठित करती है। निशेचन के पश्चाद, अंडाशे, फल के रूप में तथा बीजान बीच के रूप में विक्सित होता है.